21 नवंबर 2012 को एक history writer mister Neeraj Atri एक आरटीआई दायर करते हैं। मामला जुड़ा था qutub minar के इतिहास से। मिस्टर नीरज अत्री को एनसीईआरटी की क्लास सेवन की किताब अवर पास टू में जो कुछ भी qutub minar के इतिहास के विषय में दिया गया था कि qutub minar को दिल्ली के दो सुल्तानों कुतुबुद्दीन ऐबक और इल्तुतमिश ने बनवाया है, इससे जुड़ी इंफॉर्मेशन चाहिए थी। उन्होंने भारतीय सरकार के सामने पांच सवाल रखे। पहले दो सवालों में उन्होंने सरकार से उन दस्तावेजों और पुरातत्वीय सबूतों की मांग की जिससे प्रूफ होता हो कि qutub minar को कुतुबुद्दीन ऐबक और इल्तुतमिश ने बनवाया था। तीसरे और चौथे सवाल में उन्होंने उन लोगों के नाम मांगे थे जिनके अप्रूवल के बाद इस इंफॉर्मेशन को किताब में जोड़ा गया था। और अंतिम सवाल में उन्होंने पूछा था कि क्या भारत सरकार के पास कोई ऐसी फाइल नोटिंग्स है इस तथ्य के विषय में या नहीं है। इन प्रश्नों के जवाब में जब 1 जनवरी 2013 को department of education in social sciences ने रिस्पॉन्ड किया तो उनके पास भी बहुत पॉजिटिव आंसर्स नहीं थे। इनफैक्ट पहले दो के आंसर तो निगेटिव ही थे कि डीईएसएस के पास ना कोई ऐसा दस्तावेज है और ना कोई ऐसा पुरातात्विक सबूत जिससे ये निष्कर्ष निकाला जा सके कि कुतुबुद्दीन ऐबक या फिर इल्तुतमिश ने qutub minar को बनवाया था। तीसरे और चौथे सवाल के आंसर में डीईएसएस ने यह बोला कि किताब में ही उन लोगों के नाम दिए हैं जिनके अप्रूवल से ये इन्फॉर्मेशन जोड़ी गई है। और अंतिम सवाल का आंसर भी निगेटिव था कि भारतीय विभाग की फाइल्स में ऐसा कुछ भी नहीं है। तो दोस्तों ये है हमारे स्कूल की कक्षाओं में पढ़ाए जाने वाले इतिहास की ऑथेंटिसिटी। नमस्ते दोस्तों, आप सभी का hyper quest के एपिसोड नंबर 30 में स्वागत है। दोस्तों ऐसे तो YouTube पर दर्जनों वीडियो हैं जहां पर qutub minar के Controversial इतिहास के बारे में चर्चा की गई है। बड़े बड़े न्यूज चैनल्स ने भी कवर किया है। कुछ इसको विष्णु स्तंभ घोषित कर देते हैं और कुछ इसको इस्लामिक स्ट्रक्चर मानते हैं। लेकिन आज के एपिसोड में हम लोग अनबायस्ड होकर qutub minar से रिलेटेड कुछ ऐसे नए तथ्यों को जानेंगे, कुछ ऐसे नए रहस्यों के बारे में बात करेंगे जिससे एक बात तो समझ में आ जाएगी कि qutub minar का इतिहास एक सीधी छड़ी ना होकर एक ऐसी जलेबी है जिसकी कहाँ से शुरुआत होती है और कहाँ अंत होता है उसको बता पाना बहुत मुश्किल है। तो दोस्तों बिना किसी विलंब के विश्लेषण को शुरू करते हैं। दोस्तों qutub minar की गुत्थी इसलिए कठिन है क्योंकि इतिहास के इस पन्ने में बहुत कॉन्ट्राडिक्टिंग फैक्ट्स देखने को मिलते हैं। आपको ताजुब होगा ये बात जानकर कि सोलहवीं और सत्रहवीं शताब्दी तक, मतलब qutub minar के बनने के 400 साल बाद तक किसी को ये क्लियर नहीं था कि qutub minar किसने बनवाया है। क्योंकि अगर आप देखें तो qutub minar को पहली बार अगर किसी ने यूज किया है तो ब्रिटिश इंजीनियर जेम्स ब्लंट ने और ब्रिटिश पेंटर थॉमस डेनियल ने। तो इससे पहले qutub minar को कोई qutub minar बोलता ही नहीं था। अब दोस्तों जो आधुनिक इतिहासकार हुए हैं वो ये मानते हैं कि ग्यारह सौ तिरानवे में कुतुबुद्दीन ऐबक ने qutub minar की नींव डाली थी और 1220 में इल्तुतमिश ने इसे कंप्लीट करवाया था। लेकिन अगर हम प्राचीन इतिहासकारों को देखें, चाहे वो हसन निजाम हो या फिर इब्न असीर हो या फिर अलाउद्दीन जुवैनी हो या फिर आपके मौलाना नूरुद्दीन मोहम्मद हो, इन सभी इतिहासकारों ने अपनी किसी भी किताब में qutub minar का कोई भी उल्लेख नहीं किया है। अब इनमें से हसन निजाम को दिल्ली सल्तनत पर सबसे ऑथेंटिक हिस्ट्री राइटर माना जाता है। ये ईरान से थे। ईरान में नॉर्थ में एक निशापुर करके जगह है, वहां पर रहते थे। खानदानी आदमी थे। इनकी फैमिली जो थी पेशे से कवि थे, लेखक थे, तो बहुत ही अच्छी रॉयल फैमिली से थे। तो जब 1205 और 1206 में मोहम्मद गोरी को मार दिया गया और उसके बाद उसका ही गुलाम जो था कुतुबुद्दीन ऐबक, वो दिल्ली का बादशाह बना, तो इनको लगा हसन निजाम को कि वो कुछ थोड़ा नरम दिल होगा और उसके शाही दरबार में इनको काम मिल जाएगा, लिखने का काम मिल जाएगा। इसलिए फिर 1205 और 1206 के अराउंड भारत चले आए और दिल्ली में कुतुबुद्दीन ऐबक के शाही दरबार को ज्वाइन कर लिया। अब दोस्तों, वैसे तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने 1206 से 1210 तक दिल्ली पर राज किया, लेकिन इनडायरेक्टली रूप से पिछले 10-12 सालों से दिल्ली की हुकूमत उसी के हाथ में थी, क्योंकि जब ग्यारह में मोहम्मद गोरी ने दिल्ली को जीता तो फिर वो दिल्ली की हुकूमत अपने ही गुलाम कुतुबुद्दीन ऐबक को देकर अफगानिस्तान वापस चला गया था। तो फिर ये 10-12 सालों में कुतुबुद्दीन ऐबक ने जब हुकूमत संभाली थी तो दिल्ली में बहुत से काम किए थे, बहुत सी चीजें बनवाई थी, लेकिन जब 1205-1206 ईस्वी में मोहम्मद गोरी मारा गया तो फिर दिल्ली का बादशाह कुतुबुद्दीन ऐबक बन गया। अब कुतुबुद्दीन ऐबक जब तक दिल्ली पर राज किया 1206 से 1210 ईस्वी तक, तब तक उसके दरबार में हसन निजाम अपनी किताब ताजुल मसीर में उसकी जो कहानियां थी, उसके जो इतिहास थे, उसको दर्ज करते रहे। अब अपनी किताब में हसन निजाम ये तो लिखते हैं कि कुतुबुद्दीन ऐबक ने जामी मस्जिद को बनवाया, जिसको उसने महंगे रत्नों और सोने चांदी से सजाया, जो कि उसे वहां के मंदिरों को तोड़कर मिले थे, लेकिन वो अपनी किताब में qutub minar के बारे में कहीं भी नहीं लिखते हैं। अब आप ये सोच के देखिए कि जिस qutub minar के बारे में दिल्ली गवर्नमेंट की वेबसाइट बताती है कि उसकी पहली मंजिल ग्यारह सौ निन्यानवे में बन गई थी, जिस qutub minar को हमारी किताबों में बताया जाता है कि कुतुबुद्दीन ऐबक की सबसे बड़ी अचीवमेंट रही है, जो qutub minar उस समय के इस्लामिक शासकों की सबसे ऊंची मीनार थी, उसी मीनार के बारे में दिल्ली सल्तनत की प्रशंसा करने वाले इतिहासकारों ने ही नहीं लिखा है और ये बात सबकी समझ से परे है। अब दोस्तों, इसमें कुछ इतिहासकार ये भी बोलते हैं कि चूंकि हसन निजामी अपना पेट पालने के लिए किताब लिख रहे थे कि जिससे उनका जीवन यापन हो सके, तो इससे दो फैक्ट्स पता चलते हैं। पहला ये कि वो ऐसी कोई भी चीज नहीं लिखते थे जिससे कुतुबुद्दीन ऐबक नाराज हो जाए, इसीलिए आप देखिए कि उनकी किताब ताजुल मसीर में उसी युद्ध का वर्णन है जिस युद्ध में मोहम्मद गोरी और कुतुबुद्दीन ऐबक ने पृथ्वीराज चौहान को हरा दिया। उस पहले युद्ध का वर्णन नहीं है, तराइन के पहले युद्ध का, जिसमें पृथ्वीराज चौहान ने मोहम्मद गोरी को खदेड़ दिया था। दोस्तों, पृथ्वीराज चौहान जी की कहानी भारतीय इतिहास में वीरता की वो कहानी है जो हम सबके मुंह पर होनी चाहिए। वैसे देखें तो विदेशी इतिहासकारों ने उन्हें एक बार जीतते हुए दिखाया है, लेकिन अगर आप पृथ्वीराज रासो पढ़ें, पृथ्वीराज विजय पढ़ें और हम्मीर महाकाव्य पढ़ें तो वहां पर जो पृथ्वीराज चौहान जी के इतिहास का वर्णन मिलता है उससे लगता है कि कम से कम पृथ्वीराज चौहान जी ने मोहम्मद गोरी को तीन से चार बार धूल चटाई थी। दोस्तों, अगर आपको पृथ्वीराज चौहान जी की इस गौरव गाथा को जानना है और आपके पास बहुत समय नहीं है तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप kukufm पर अनुपम खेर जी की आवाज में पृथ्वीराज चौहान जी के जीवन पर आधारित एक ऑडियो बुक है, उसको सुन सकते हैं। kukufm पर अनुपम खेर जी की ये जो सीरीज है भारतवर्ष सीरीज, इसमें ये one of the best audio books है और इस पर केवल पृथ्वीराज चौहान जी ही नहीं बल्कि आपको महाराणा प्रताप, शिवाजी महाराज, सम्राट अशोक, आचार्य चाणक्य, जगतगुरु आदि शंकराचार्य जैसे अद्भुत व्यक्तित्व वाले महापुरुषों की जीवन कहानियां उपलब्ध हैं, जिनको सुनकर आप भारतवर्ष के गौरवशाली इतिहास को अनुभव कर सकते हैं। दोस्तों, आप इन ऑडियो बुक्स को रात में सोते समय या फिर घर में कोई रूटीन काम कर रहे हैं तो उस समय सुन सकते हैं। इससे आप अपने नॉन प्रोडक्टिव टाइम को भी प्रोडक्टिव बना सकते हैं। प्लस इससे आपका मोबाइल पर स्क्रीन टाइम कम होता है, जो आपकी मेंटल हेल्थ और आईज की हेल्थ के लिए बहुत जरूरी है। दोस्तों, kukufm आपको केवल हिस्ट्री ही नहीं बल्कि business, science, religion, self help और फाइनेंस जैसी कैटेगरीज में सैकड़ों ऑडियो बुक्स ऑफर करता है। यहाँ पर दस हजार से भी ज्यादा टाइटल्स उपलब्ध हैं। तो सीखने और जानने के लिए इससे बेहतरीन प्लेटफॉर्म आपको नहीं मिलेगा। kukufm का ऑलरेडी 2.5 मिलियन पेड सब्सक्राइबर्स फायदा उठा रहे हैं। दोस्तों, मंथली केवल नाइन्टी नाइन रुपीज में आपको ये सारी की सारी ऑडियो बुक सुनने को मिल जाती हैं, लेकिन अगर आप कूपन कोड HYPER50 को यूज करेंगे तो आपको पहले महीने का subscription केवल फोर्टी नाइन रुपीज में मिल जाएगा, जो डेली का दो रुपए भी नहीं है। तो दोस्तों आज से ही kukufm की मदद से आप अपने समय को और भी प्रोडक्टिव बनाएं। मैंने ऐप की डाउनलोड लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दी है, जरूर चेकआउट करें। दोस्तों चलिए अब समझते हैं कि वो क्या कारण रहे होंगे कि हसन निजामी ने अपनी किताब में qutub minar का उल्लेख नहीं किया। तो दोस्तों हमारे सामने पहला फैक्ट ये क्लियर है कि हसन निजामी कुतुबुद्दीन ऐबक की प्रशंसा में ये बुक लिख रहे थे। दूसरा फैक्ट इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये बुक वो पेट पालने के लिए लिख रहे थे, तो जितना स्लोली लिखेंगे उतने ज्यादा दिन तक लिखते रहेंगे और उतने ज्यादा दिन तक इनको फंड मिलता रहेगा। इसीलिए इन्होंने क्या किया कि बारह सौ छह से बारह सौ दस तक जब तक कुतुबुद्दीन ऐबक जिंदा रहा तब तक इन्होंने बहुत धीरे धीरे लिखा है और केवल चार साल की हिस्ट्री इन्होंने अपनी किताब में दर्ज की है, ग्यारह सौ तिरानवे से लेकर ग्यारह सौ छियानवे तक की। तो हो सकता है कि ग्यारह सौ तिरानवे से लेकर ग्यारह सौ छियानवे तक qutub minar का प्रोजेक्ट कुतुबुद्दीन ऐबक के मिशन में नहीं रहा हो और इसलिए हसन निजामी ने इसके बारे में कुछ भी नहीं लिखा। और जब उसकी मौत हो गई तो चूंकि अब आगे फंड नहीं मिलना है तो किताब में उन्होंने उसके आगे के इतिहास को नहीं दर्ज किया है, ऐसा बहुत से इतिहासकार मानते हैं। लेकिन इसमें एक और पहलू है, उसको समझने के लिए हमें जाना पड़ेगा ग्यारह सौ तिरानवे से पहले। ग्यारह सौ तिरानवे से पहले qutub minar जैसी एक और मीनार मुस्लिम शासकों ने अफगानिस्तान में बनाई थी, जिसको मीनार ऑफ जाम कहते हैं, और ये मीनार बनाई थी मोहम्मद गोरी के बड़े भाई गयासुद्दीन गोरी ने। तो हम ये मान सकते हैं कि मुस्लिम शासक जो भी रीजन जीतते जाते थे वहां पर अपनी एक मीनार खड़ी करते थे, क्योंकि इसके अलावा और कोई उपयोग समझ में नहीं आता है। मान लीजिए अगर ये सिक्योरिटी पोस्ट भी थे तो सिक्योरिटी पोस्ट पे कोई राजा इतना खर्च नहीं करता है, बहुत अनरीजनेबल सा है, वहां पे कोई किला भी नहीं है कि आपको वहां पर उसकी सर्विलेंस करनी हो। लेकिन इसके अलावा एक और इतिहासकार मानते हैं कि चूंकि ये मस्जिद के पास होती थी मीनारें, तो हो सकता है कि प्रेयर के लिए भी बुलाया जाता हो यहाँ से। तो पहली मंजिल से हो सकता है कि प्रेयर से बुलाते हों, लेकिन इतनी ऊंची इमारत बनाना कि आप तीसरी चौथी मंजिल में जाने में ही आपको एक घंटा लग जाएगा, तो वहां से बुलाना। और फिर अगर मान लीजिए कि आप किसी गोंग का या फिर बड़े घंटे का इस्तेमाल करते हैं बुलाने के लिए, तो घंटे का जो उपयोग है वो कुरान में वर्जित है। वहां बताया गया कि शैतान का इंस्ट्रूमेंट है घंटा, तो घंटा नहीं हो सकता। तो फिर हो सकता है कि पहली मंजिल से बुलाते हो तो एक ये उपयोग हो सकता है। लेकिन अगर आप पूरे इतिहास को देखें और इस समय को देखें तो सीधा पता चलता है कि जो मीनारें हैं ये मुस्लिम शासकों ने जहां जहां अपना ये जीतते थे तो वहां वहां खड़ी करते थे, क्योंकि मीनार जो शब्द है वो आया ही नार से है और नार का मतलब होता है फायर, आग, तो उसको लाइट हाउस की तरह अपनी जीत की तरह देखते थे, तो मुस्लिम शासक इसको खड़ी करते थे। लेकिन अब इससे दो चीजें ऐसी निकल के आती हैं जो समझ में नहीं आती हैं। पहली ये कि अगर कोई शासक किसी जगह को जीतता है तो खुशी का जश्न जो है वो तुरंत मनाएगा, ऐसा नहीं कि आठ दस साल रुक जाएगा उसके बाद मीनार खड़ी करेगा। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि पृथ्वीराज चौहान को ग्यारह सौ बानवे में ही हरा दिया गया, लेकिन ग्यारह सौ तिरानवे से लेकर ग्यारह सौ छियानवे तक, सत्तानवे तक qutub minar की कोई चर्चा नहीं हुई है। अगर होती तो हसन निजामी अपनी किताब में जरूर लिखते। तो जीत का जश्न इतना डिले क्यों किया गया, पहला ये नहीं समझ में आता है। दूसरा इसमें एक ट्विस्ट ये है कि एक ब्रिटिश आर्कियोलॉजिस्ट थे राल्फ पी विल्सन, जो कि British Institute of Afghan Studies के डायरेक्टर थे। उन्होंने उन्नीस सौ सत्तर में एक स्टडी की थी और उन्होंने बताया था कि जो मीनार ऑफ जाम है जो कि मोहम्मद गोरी के गांव में बनाई गई थी, ये पृथ्वीराज चौहान को हराने की ही खुशी में उसके भाई गयासुद्दीन गोरी ने बनाया था। अब पृथ्वीराज चौहान हारे थे ग्यारह सौ बानबे में और फिर उनकी जीत के जश्न में दो मीनारें बनी, एक अफगानिस्तान में बनी और एक भारत में बनी दिल्ली में। अब दोनों मीनारों में आप देखिए, एक मीनार दो तीन साल में बन गई, क्योंकि जो मीनार थी ग्यारह सौ बानवे, ग्यारह सौ तिरानवे में मीनार ऑफ जाम ओपन कर दी गई थी पब्लिक के लिए। लेकिन qutub minar को बनने में सत्ताईस साल लग गए, ग्यारह सौ तिरानवे से लेकर बारह सौ बीस तक इल्तुतमिश ने कंप्लीट कराई। तो ये दो चीजें समझ में नहीं आती कि दो ही मीनार बना रहा है, एक ही साम्राज्य बना रहा है, एक तुरंत बन जा रही है और एक को सत्ताईस साल लग रहे हैं। जबकि आप देखिए तो qutub minar को बनाना आसान था, क्योंकि आपने वहां मंदिर तोड़े, जो अवशेष आपको मिले उसको आपने उपयोग में ला के मीनार खड़ी कर देते। वहीं अफगानिस्तान में आपने फ्रेश बेक पत्थरों को यूज किया है मीनार ऑफ जाम को बनाने के लिए, तो मीनार ऑफ जाम आपकी दो चार साल में बन जा रही है और qutub minar को बनाने में आपको सत्ताईस साल लग जा रहे हैं। तो ये भी कॉन्ट्राडिक्शन समझ में नहीं आता है। तो इससे ये बात क्लियर है कि पृथ्वीराज चौहान जी के हारने के बाद जो भारत में मीनार बनी वो qutub minar तो नहीं है, क्योंकि अगर आप देखें तो जाने माने लेखक हैं शमसी सिराज, जो कि फिरोज शाह तुगलक की हिस्ट्री लिखे हैं, तो उन्होंने भी अपनी किताब में उस मीनार को qutub minar नहीं लिखा है। वहां पर उन्होंने केवल ये लिख दिया है कि दिल्ली की लंबी वाली मीनार, उन्होंने कोई नाम ही नहीं दिया है। और उसके बाद चौदहवीं सेंचुरी में इब्ने बतूता करके एक ट्रेवलर आए, तो उन्होंने भी उस मीनार को फिरोज शाह की मीनार बोला है, क्योंकि फिरोज शाह तुगलक ने उसको मरम्मत कराई थी, तो वहां पर उस मीनार को वो qutub minar नहीं बोलते हैं। और बाद में जब बाबर आया और उसने अपनी किताब बाबरनामा लिखी, तो उसने उसमें इस मीनार को खिलजी की मीनार बोला है। तो हर जगह इस मीनार को अलग अलग नामों से बोला गया है, किसी ने नाम दिया है, किसी ने नाम नहीं दिया है, लेकिन कहीं भी इस मीनार को qutub minar नहीं बोला गया है। तो अब एनसीईआरटी को कहां से पता चला कि qutub minar को कुतुबुद्दीन ऐबक ने बनवाया है? ये तो मेरी समझ से परे है, क्योंकि qutub minar के एंट्रेंस से लेकर टॉप फ्लोर तक कहीं भी कुतुबुद्दीन ऐबक का नाम नहीं दिया गया है। जबकि वही कुतुबुद्दीन ऐबक जब जामी मस्जिद बनवाता है तो उस पर अपना नाम मोटे मोटे अक्षरों में लिखवाता है। तो जब वो एशिया की सबसे बड़ी मीनार बनवाएगा, जो उसके जीवन की सबसे बड़ी अचीवमेंट थी, ऐसा हमारी इतिहास की किताबों में पढ़ाया जाता है, तो फिर वो अपना नाम नहीं लिखवाएगा। इससे गुत्थी और उलझ जाती है। लेकिन जिसने भी बनाया हो, बनाने वाले hindu कारीगर ही थे, क्योंकि qutub minar में जहां हमको अरेबिक इंस्क्रिप्शंस मिलते हैं, वहीं हमको नागरी इंस्क्रिप्शंस भी देखने को मिलते हैं, जो कि हिंदी और संस्कृत है। और यहीं से शुरू होती है कंट्रोवर्सी कि क्या qutub minar कोई hindu स्तंभ था। दोस्तों, qutub minar भले ही एक इस्लामिक स्ट्रक्चर हो, लेकिन जो उसकी पोजीशन है, जो लोकेशन है, वो बहुत ही साइंटिफिक है। क्योंकि अगर आप सोचिए तो जिस पृथ्वीराज चौहान को मोहम्मद गोरी ने हराया, उनकी राजधानी अजमेर थी, दिल्ली नहीं थी। तो फिर दिल्ली में क्यों विजय स्तंभ बनाया, दिल्ली में क्यों मीनार खड़ी की गई? क्योंकि जिस राजा से आप जीतते हैं उसकी राजधानी में जाके आप जश्न मनाते हैं, तो फिर दिल्ली को चुनने के पीछे भी कोई ना कोई कारण जरूर रहा होगा। अब यहाँ पर एक फैक्ट ये निकल के आता है कि हो सकता है कि qutub minar में जो कुतुब शब्द हो वो कुतुबुद्दीन ऐबक के लिए प्रयोग में ना लाया गया हो, हो सकता है कि वो कुतुब किसी और चीज को डिनोट कर रहा हो। इसमें एक थ्योरी ये है कि जब बारह सौ बीस में इल्तुतमिश ने इसको कंप्लीट करवाया तो उसने इसको ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी को समर्पित किया। ये ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के ही सक्सेसर थे, तो हो सकता है कि इल्तुतमिश ने ख्वाजा कुतुबुद्दीन को ये समर्पित किया हो और इसलिए इसको qutub minar बोला जाता था। लेकिन दूसरी थ्योरी ये है कि ये जो शब्द है कुतुब शब्द, इसका अरेबिक में मतलब निकाला जाता है तारों और ग्रहों की मूवमेंट से। तो हो सकता है कि जब मोहम्मद गोरी ने अपना साम्राज्य स्थापित किया हो दिल्ली में, तो दिल्ली के लोकल्स से पता चला हो कि ये जो कुतुब कॉम्प्लेक्स में ऑलरेडी एक स्तंभ उपस्थित है, इसके कुछ खगोलीय उपयोग रहे हों। इसी संदर्भ में एक शोध स्वतंत्र शोधकर्ता श्री Abhishek Singh जी ने किया अपनी किताब Genesis of Time में। उन्होंने वहां पर बहुत ढेर सारे सबूत इकट्ठा किए हैं जो बताते हैं कि qutub minar की जो लोकेशन है, जो पोजीशन है, वो साधारण लोकेशन नहीं है। इस किताब में qutub minar के झुकाव और उससे बनने वाली छाया का अध्ययन किया गया है। अगर आप जानते हो तो आपको पता होगा कि पृथ्वी पर तीन तरह की काल्पनिक रेखाएं खींची गई हैं। एक विषुवत रेखा है जिसको इक्वेटर बोलते हैं, और उसके अलावा दो रेखाएं हैं, एक ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और दूसरी ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन। तो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन के बीच की जो जगह है, इसके अलावा जितनी भी जगह बचती है इस बैंड के परे ऊपर और नीचे, अगर यहाँ पे कोई चीज होती है तो वर्ष में हर समय हर दिन उसकी छाया बनती है। लेकिन अगर कोई चीज इन दोनों बैंड के बीच में है तो साल में कुछ दिनों में उनकी छाया नहीं बनती, क्योंकि सूर्य जो है वो सीधे 90 डिग्री पर पड़ता है। इसको मैंने बहुत डीपली समझाया है, अपनी वैदिक एस्ट्रोनॉमी की एक सीरीज लाई थी उसमें ढंग से समझाया। अगर आपको देखना है तो उस वीडियो को भी देख सकते हैं। लेकिन जब qutub minar के संदर्भ में यह अध्ययन किया गया तो चूंकि qutub minar इस बैंड से बाहर है, दिल्ली इस बैंड के नॉर्थ में जाता है, लेकिन फिर भी qutub minar की समर सोल्स्टिस के दिन शेडो नहीं बनती है, जो कि अपने आप में एक बहुत अमेजिंग और सरप्राइजिंग फैक्ट है। दूसरा उनका शोध ये भी फाइंड आउट करने की कोशिश करता है कि दिल्ली में ही क्यों वो स्तंभ बनाया गया रहा होगा या वो लोकेशन चुनी गई रही होगी, और इसमें चंद्रमा का बहुत बड़ा रोल है। जैसे हमने देखा कि सूर्य भगवान जो है वो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन के बीच ही 90 डिग्री आ सकते हैं, उसके परे नहीं आ सकते हैं, इसलिए उसमें जो है वो शेडो एक आध दिन नहीं बनती है ऑब्जेक्ट्स की उस बैंड में। ऐसे ही चंद्रमा के भी साथ है, मतलब चंद्रमा के लिए भी एक रीजन निर्धारित है जिसमें चंद्रमा पृथ्वी पर एकदम 90 डिग्री पर, मतलब हमारे सर के ऊपर आ सकते हैं। और ये जो बैंड है ये प्लस 28.524 से माइनस 28.524 तक रहता है। और आपको यकीन नहीं होगा कि qutub minar का जो लैटिट्यूड है वो प्लस 28.524 एग्जैक्टली मैच करता है। अब इसको एकमात्र कोइंसिडेंस बोल देना सही नहीं होगा। और प्लस एक सबूत और है जो ये प्रूव करता है कि ये जो मीनार थी या ये जो स्तंभ रहा होगा वो चंद्रमा की ही गति के लिए बनाया गया था, सूर्य की गति के लिए नहीं। और वो ये है कि इस पूरी मीनार में टोटल 27 खिड़कियां हैं, और अगर आप देखें तो सनातन परंपरा में चंद्रमा का जो मार्ग है पृथ्वी के चारों तरफ उसको 27 भागों में ही बांटा गया है। और अभिषेक जी ने अपनी किताब में यह भी दिखाया है कि ये जो 27 विंडोज हैं, 27 खिड़कियां हैं, ये इतनी खूबसूरती से बनाई गई हैं कि ये बाहर से qutub minar का स्ट्रक्चर खराब भी नहीं करती हैं और अंदर से आप इनके थ्रू चंद्रमा की गति को ऑब्जर्व भी कर सकते हैं। अभिषेक जी ने इस किताब में न केवल खगोलीय बल्कि मैथमेटिकल, आर्किटेक्चरल और हिस्टोरिकल बहुत ढेर सारे एविडेंस को जुटाया है। अगर आपको इस वीडियो के बाद qutub minar की हिस्ट्री में इंटरेस्ट जगा है तो मैं इस किताब की लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप इस किताब को जरूर पढ़ें, बहुत ढेर सारी चीजें आपको जानने को मिलेंगी। तो दोस्तों मैं आशा करता हूं कि आपको इस वीडियो के माध्यम से qutub minar के बारे में कुछ नया जानने को मिला होगा। और अगर आपको भी स्कूली किताबों, एकेडमिक किताबों से हटकर इतिहास के कुछ नए पहलुओं को जानना है तो kukufm पर ऐसे बहुत ढेर सारे टॉपिक्स ऑडियो बुक के फॉर्म में अवेलेबल हैं, आप जरूर उनको सुने। मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दे रहा हूं, आप जरूर चेकआउट करें। दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम लोग हर हफ्ते ऐसे ही धर्म, विज्ञान और भारतीय इतिहास से जुड़ी वीडियोज लेकर आते हैं। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, अपने दोस्तों और परिवारजनों में भी जरूर शेयर करें। दोस्तों मैं वीडियो को दूंगा यहीं विराम। अब मैं मिलूंगा आपको नए टॉपिक के साथ नई वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राम।